हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया, वेरी गुड। चलिए आज हम करते हैं वर्कशीट नंबर 16। ओके, ये 12 अगस्त की आपकी वर्कशीट है टेंथ क्लास की। आज की जो आपकी वर्कशीट है ये आपकी डिप है लेंचो, अ LETTER TO GOD, ये आपका चैप्टर है। ये पूरी की पूरी स्टोरी लेंचो के ऊपर बेस्ड है। ओके, सो आज हम इसी के ऊपर डिस्कशन करेंगे। पहले मैं आपको जो इसमें दिया हुआ है, जो ये आपका छोटा सा एक पैराग्राफ है, इसको मैं आपको समझा देती हूँ। The house, the only one in the entire valley, entire means पूरी वैली, कि एक अकेला घर पूरी की पूरी वैली में था। Set on the crest of a low hill, एक छोटी सी लो हिल थी। क्रेस्ट होती है किसी चीज़ की ऊंचाई, ठीक है, जिसे हम हिंदी में शिखा भी बोल देते हैं, वहाँ पे था ये। From this height one could see the river, इस हाइट पे से कोई भी रिवर को इजीली देख सकता था। And the field of ripe corn dotted with the flowers, और वहाँ से जब देखिए आप चुट-, अ, किसी भी ऊंचाई पर चढ़कर देखते हैं तो आप किसी भी चीज़ को इजीली देख सकते हैं, नीचे की चीज़ों को। सेम ऐसे उसका घर ऊंचाई पे था तो उसे रिवर दिखाई दे रही थी, पकी हुई जो उसकी फसल थी वो दिखाई दे रही थी, जिसके ऊपर डॉटेड विद द फ्लावर्स, क्योंकि कहीं कहीं पे फ्लावर्स थे थोड़े थोड़े। That always promised a good harvest, जो उसको एक प्रॉमिस करे थी कि हाँ इस बार एक बहुत अच्छी फसल होगी, क्योंकि किसान देखिए पूरा साल जो है वो मेहनत करता है और उसको उम्मीद कब होती है कि हाँ जब लास्ट में वो देखता है कि मेरी फसल पक के तैयार हो चुकी है, बस अब एक इसमें को अच्छे से पानी मिल जाए और जैसे ही मेरी ये फसल बिक-, बिकेगी तो मुझे जो है मार्केट में बेच के इसको बहुत अच्छा पैसा मिलेगा। सेम ऐसे ही इस चैप्टर में लेंचो सोच रहा था, ठीक है। The only thing that the earth needed was a downpour और एटलीस्ट अ शावर। डाउनपोर क्या होता है? जो बारिश होती है ना, अच्छी तेज जो बारिश होती है वो, और शावर मीन्स आपको पता ही है बिल्कुल जो हल्की हल्की होती है। तो सिर्फ अब अर्थ को किस चीज़ की ज़रूरत थी? एक डाउनपोर की या एक शावर की, ताकि जो उसकी जो फसल है वो अच्छी हो। Throughout the morning Lencho, who knew his fields intimately, had done nothing else but see the sky towards the north east. वो सुबह से ही जो लेंचो है वो जानता था कि हाँ वो इसमें कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि देखिए ये पहले के टाइम की बात है, आजकल के टाइम में तो क्या है कि खेतों में अलग से ही मशीनरी सिस्टम होता है जिससे हम खुद से बहुत अच्छा पानी दे देते हैं, बट उस टाइम पे सिर्फ एक ही सोर्स होता था, या तो जो है अगर पास से रिवर जा रही है तो थोड़ा सा उसका होता था कि हाँ उससे जो है आ, आपकी फसल को अच्छे से पानी मिल जाएगा, अदरवाइज सिर्फ रेन। तो वो सिर्फ टोटली रेन पे बेस्ड था, इसलिए ही वो नॉर्थ ईस्ट की तरफ देख रहा था। Now we are really going to get some water women, उसने कहा अपनी वाइफ से कि अब हम सच में पानी प्राप्त करने वाले हैं, हमें कुछ पानी मिलने वाला है। The woman who was preparing supper replied, उसकी बीवी जो सपर बना रही थी उसने कहा येस गॉड विलिंग, हाँ अगर भगवान की इच्छा हुई तो। It was during the meal that just as Lencho had predicted, ये उनका खाना खाने का टाइम था जैसा कि लेंचो ने प्रेडिक्ट किया था। देखिए प्रेडिक्ट क्या होता है कि भविष्यवाणी करना, ठीक है, क्योंकि उसने लग रहा था कि हाँ बारिश हो सकती है, उसने अपने वाइफ से बोला भी था यहाँ पर कि गेट सम वाटर, ठीक है। Big drops of rain began to fall, तभी की तभी बड़ी बड़ी जो रेन्स है, बड़ी बड़ी जो ड्रॉप्स हैं रेन की वो गिरने लगी। With a satisfied expression he regarded the field of ripe corn with its flowers. उसे बड़ा ही अच्छे से सेटिस्फाई हो रहा था, बड़ा ही उसे खुश हो रहा था कि हाँ चलो अब जो है मेरी इस पकी हुई फसल को, और किस चीज़ की थी वो फसल, उसकी कॉर्न की, कॉर्न होता है मक्का, ठीक है, with its flowers draped in a curtain of rain. अब वो उसकी जो है रेन में के कर्टेन में वो ड्रेप हो गई थी। But suddenly a strong wind began to blow, लेकिन अचानक से बहुत ही तेज हवा जो है वो चलने लगी। And along with the rain very large hail stones began to fall, और उस तेज बारिश के साथ में बहुत ही बड़े बड़े हेल स्टोन्स क्या होते हैं जो हम लोग ओले बोलते हैं अपने नॉर्मल लैंग्वेज में, वो बिगेन टू फॉल, नीचे गिरने लगे। These truly did resemble any silver coins. उसी ने इनको सिल्वर कॉइन बोला है। क्यों बोला है? देखिए सिल्वर जो होता है वाइट कलर का होता है, चांदी, ठीक है, और जो ओले होते हैं वो भी वाइट कलर के होते हैं, राइट। सो उसने सिल्वर कॉइन्स यहाँ पे बोला है कि वो सिल्वर कॉइन्स के जैसे लग रहे थे। The boys exposing themselves to the rain ran out to collect the frozen pearls. जो लड़के थे वो आ, भागे फटाफट से उन फ्रोजन पर्ल्स को इकट्ठा करने के, बच्चों को शौक होता है ना उनको इकट्ठा करके हाथों में कि बर्फ़ है, इस टाइप से। Not a leaf remained on the trees, पेड़ों पर एक भी पत्ता नहीं बचा था। The corn was totally destroyed, और जितनी भी उसकी फसल थी वो पूरी की पूरी बर्बाद हो चुकी थी। When the storm had passed, जब तूफान चला गया, he stood in the middle of the field, वो अपने खेत के बीच में खड़ा हुआ, and said to his sons, और अपने बेटों से कहा, a plague of locusts would have left more than it. उसने अपने बेटों से कहा कि जो प्लेग ऑफ लॉक्टस, लॉक्टस क्या होते हैं, हाँ, इसको हम हिंदी में टिड्डी बोलते हैं, ठीक है। आ, जैसे कि अभी कुछ टाइम पहले न्यूज़ में भी आया था कि राजस्थान, पंजाब में बहुत ज़्यादा लॉक्टस आ गए, टिड्डी आ गए हैं, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, वो पेड़ पत्तों, पेड़ पत्तियाँ खा, जो भी पत्तियाँ होती हैं पेड़ों के ऊपर, उनको पत्तियों को खाते हैं। तो लेंचो बोला कि जितना नुकसान ये तूफान करके गया है, इतना भी अगर टिड्डी भी आ जाती तो वो भी इतना नुकसान नहीं करते, मतलब वो भी कुछ पत्ते छोड़ के चली जाती हैं पेड़ों पर, लेकिन इन्होंने तो एक भी पत्ता नहीं छोड़ा। ठीक है, अब बड़े ही इजी नीचे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, हम वो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Where did Lencho's house situated? Lencho का हाउस कहाँ था? First bottom of the hill, top of the hill, top of the plateau, in a city. तो कहाँ था? Top of the hill, right? Pick the options that is not true about Lencho according to the extract. कि एक ऑप्शन हमें इसमें से चूज करना है जो सच नहीं है, जैसा कि अभी हमने लेंचो का एक एक्सट्रैक्ट पढ़ा है एक छोटा सा, उसके हिसाब से। Was a hard working farmer means Lencho was a hard working farmer, yes ये तो ट्रू है। Was looking for a good harvest this time, हाँ भाई वो अच्छी हार्वेस्ट के लिए उम्मीद कर रहा था। Was quite happy after the rain was over, वो बहुत खुश था रेन के जाने के बाद। नहीं भाई खुश नहीं था, वो तो बहुत दुखी था। Was having supper while it rained, yes जब रेन हो रही थी तो वो सपर अपना जो है उसको खा रहा था फूड को। तो इसका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, सी हमारा इसका आंसर है correct. The field of corn dotted with flowers means that कि जो हमारे जो उसकी, अ, कॉर्न की जो फील्ड थी वो डॉटेड विद फ्लावर्स थी, उसका मतलब क्या था? Not a single flower was bigger than a dot, कि एक भी फ्लावर जो है एक डॉट से ज़्यादा बड़ा नहीं था, ऐसा तो उन्होंने हमें साइज नहीं बताया। The flowers were scattered across, कि जो फ्लावर्स है वो चारों तरफ कहीं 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 थे, फैले हुए थे चारों तरफ। The flowers were shaped like dots, कि जो फ्लावर की जो शेप थी वो डॉट्स के जैसी थी। अब किसी फ्लावर की शेप होती है क्या डॉट के जैसी? Next, the flowers had shrunk in size, की जो फ्लावर्स हैं श्रंक मीन्स होता है सिकुड़ना, कि वो साइज में सिकुड़े हुए थे। तो इसका हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? B. Next, what was the only thing that the earth needed according to Lencho? Lencho के अकॉर्डिंग अर्थ को सिर्फ किस चीज़ की जरूरत थी? A shower, a snowfall, strong winds और सनलाइट। उसको जरूरत थी एक शावर की, राइट? किसकी जरूरत थी उसको? शावर की। What did Lencho compare the large rain drops with? जो लार्ज रेन ड्रॉप्स थी उसको लेंचो किस चीज से कंपेयर कर रहा था? सिल्वर कॉइन्स, पर्ल्स, डायमंड्स या न्यू कॉइन्स? किस चीज से कर रहा था वो? सोचिए।
बताइए। चलिए मैं बताती हूँ आपको। वो कर रहा था जो उसके लार्ज रेन ड्रॉप्स थी उनको न्यू कॉइन्स से। ठीक है, किससे मान रहा था वो? न्यू कॉइन्स से। Next, hail stones are were compare to dash in the story. जो हेल स्टोन्स थे उनको किससे कंपेयर किया गया इस स्टोरी में? Frozen balls, snow balls, silver coins या फ्रोजन पर्ल्स। ऑब्वियस है उसने सिल्वर कॉइन्स माना था हेल स्टोन्स को। Based on the given extract, what is Lencho not likely to think while looking at his field? कि इनमें से ऐसा वो क्या नहीं सोच रहा था जब वो अपने फील्ड को देख रहा था, अपने खेत की तरफ देख रहा था। उसने कुछ अप-, बातें अपने माइंड में सोची, लेकिन इनमें से कौन सी एक ऐसी बात है जो वो नहीं सोच रहा था। Such a blessing God, thank you, कि भाई भगवान जी आपका बहुत बहुत आशीर्वाद है, thank you. Just a downpour God and everything will be perfect, बस एक अच्छी सी बारिश और फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा। Next, all set for a grand harvest, I will be rich. उसने कहा बिल्कुल सब कुछ एकदम बिल्कुल सेट है एक बहुत अच्छी हार्वेस्ट के लिए, और मैं क्या हो जाऊंगा उसके बाद, अमीर। I wish we have enough food to eat after this harvest. मैं चाह, मैं ये चाह रहा हूँ कि इस हार्वेस्ट के बाद बस हमें खाने लायक एक फूड, थोड़ा सा फूड मिल जाए। भाई ये बात तो उसने नहीं सोची थी ना, उसने तो ऊपर वाले तीनों पॉइंट सोचे थे। So next question, what destroyed Lencho's fields? Lencho's की फील्ड को किसने डिस्ट्रॉय किया था? Heavy rainfall, hail storms, landslide या flood? Hail storms. The damage caused was as big as a damage caused due to, तो इसमें क्या होगा? डैमेज जो था वो कैसे, कितना बड़ा था एक डैमेज इस, जो किसके जितना हो सकता था? Attack by rats, attack by crows, plague of locusts, none of the above. तो इसका आंसर हमारा क्या होगा? Plague of locusts. I hope आपको सारे क्वेश्चंस के जो आंसर मैंने बताए हैं समझ में आ गए होंगे। Have a nice day, bye bye.